शाहरुक खान की फिल्म जवान इस वक्त काफी चर्चा में है। इस फिल्म के दमदार डायलोग्स दर्शकों को सीटियां बजाने पर मजबूर कर देते हैं। ट्रेलर के बाद Netizens ने कहा कि इसमें एक ऐसा डायलोग है जो शाहरुक खान की निजी जिन्दगी पर आधारित है। लेखक ने अब खुलासा किया है कि वो डायलोग फिल्म की कहानी में नहीं था। फिल्म के एक सीन में शाहरुक खान एक डायलोग में बेटे को हाथ लगाने से पहले बाब से बात कर कहते नजर आ रहे हैं। फिल्म के डायलोग राइटर सुमित अरोडा ने कहा है कि ये डायलोग शुरुआत में स्क्रिप्ट का हिस्सा नहीं था। फिल्म का ट्रेलर 31 अगस्त को रिलीच किया गया था। उस वक्त इस डायलोग ने शाहरुक के फैंस का ध्यान अपनी ओर खींचा था। शाहरुक खान के बेटे आरियन खान को अक्टूबर 2021 में ड्रग मामले में गिरफतार किया गया था। ये डायलोग उस घटना से जुड़ा है और सोशल मीडिया पर नेटिजन्स कह रहे थे कि किंग खान ने ये डायलोग सिर्फ आफिसर समीर वानखेडे के लिए कहा था। लेखक ने कहा ये एक ऐसी कहानी है जो आपको फिल्म निर्मान के जादू पर विश्वास कराएगी। अरोडा ने कहा कि मैं वहाँ सेट पर था इसलिए मुझे बुलाया गया और स्थिती को देखते हुए मेरे मुव से निकले पहले शब्द थे। बेटे को हाथ लगाने स हमें बहुत खुशी हुई लेकिन हमने कभी नहीं सोचा था कि ये लाइन इतनी हिट हो जाएगी और लोग इसे इतना पसंद करेंगे।